त्योहारों के सीज़न में हर कोई मीठा खा के बोर हो जाता है। सबका चटपटा खाने का मन करता है, खासकर बच्चों का। तो चलिए बनाते हैं। मैंने कढ़ाई में तेल गरम किया है। अब इसमें थोड़ा जीरा डाल दिया है। ये दो कटोरी कटे हुए प्याज हैं। अब इनको थोड़ा भून लेंगे। इसके बाद मैंने इसमें डाला है एक कटोरी कटे हुए आलू। आप इसमें कितनी भी सब्जियां डाल सकते हैं। ये शिमला मिर्च है और ये पत्ता गोभी है बारीक कटी हुई। अब इनको पाँच से सात मिनट तक ऐसे ही पका लेंगे। इसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। ये हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर और ये है धनिया पाउडर, ये है नमक। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मैंने थोड़ा सा गरम मसाला डाला है और ये आमचूर पाउडर। अब इनको भी मिला देंगे इसमें और पाँच से सात मिनट और पका लेंगे सब्जियों को। सब्ज़ी पक चुकी है। अब हम बनाते हैं एक ट्रांसपेरेंट सीट spring roll के लिए। उसके लिए मैंने एक कटोरी मैदा में आधा कटोरी पानी डाल के घोल बना लिया है पतला और इसको एक मोटी छलनी से छान लेंगे ताकि ये स्मूथ हो जाए, कोई भी गांठें इसमें ना रहें। ये देखिए हमारा सीट के लिए जो बैटर होता है वो रेडी है। अब हम इसको बनाते हैं। एक नॉन स्टिक तवा लेंगे और ठंडे तवे पर भी हम एक चम्मच घोल डाल देंगे और पूरे तवे पे इसको फैला देंगे अच्छे से। अगर इसके बाद भी घोल बच जाता है तो आप इसको बर्तन में वापस निकाल दीजिए। और ये पूरे तवे पे हमारा जो घोल था वो फैला दिया हमने। अब गैस ऑन करेंगे और एकदम लो फ्लेम पर इसको रखेंगे। जब ये धीरे धीरे किनारों से सूखने लगे, इस तरह से किनारे आपको नज़र आए, ये जगह छोड़ देते हैं अपने तवे से हटके, तो एक प्लेट में ऑयल लगाकर और गैस से उतार लेंगे तवे को साइड में, गैस बंद कर देंगे और फिर इस सीट को दोनों हाथों से धीरे धीरे उतार लेंगे। और ये देखिए मेरी पहली वाली सीट है, थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी हो गई है, लेकिन फिर भी ठीक ही बनी है।
और ये इस तरह से आप ऑयल लगी हुई प्लेट में और सीट रखते जाएँगे ताकि वो आपस में चिपके नहीं। दूसरी सीट इसके ऊपर रखने के लिए सीट के ऊपर ऑयल लगाएँगे, फिर रखेंगे। इस तरह से आपको जितनी सीट्स बनानी है बना सकते हैं। इसके बाद जो हमने सब्ज़ी बनाई है वो इसमें डालेंगे, चम्मच से इसको ऐसे फैला देंगे और फिर इसका रोल बना देंगे। ये देखिए, इस तरह से दोनों हाथों से थोड़ा टाइट रोल बनाना है ताकि ये क्रिस्पी बने जब फ्राई करें। और मैं एक हाथ से करके आपको दिखा रही हूँ क्योंकि एक हाथ से मैं अपनी वीडियो बना रही हूँ, इसलिए दोनों हाथ यूज़ नहीं कर पा रही हूँ। और ये लास्ट में जब इतना सा बच जाए सीट तो वहाँ पे मैदा का थोड़ा सा गाढ़ा घोल बना के इस तरह से लगा देंगे और ये रोल को एक बार और फोल्ड कर देंगे। ऐसा करने से रोल जब फ्राई करेंगे तो ये कढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। और ये हमारा रोल बनकर रेडी है। इस तरह से सारे रोल बना लेंगे। ये रोल बन चुके हैं। अब बारी है इनको फ्राई करने की। चलिए करते हैं फ्राई। कढ़ाई में तेल गरम मैंने कर लिया है। अब इसमें एक एक करके ये रोल हम डाल देंगे और मीडियम आंच पे इनको पका लेंगे। ये देखिए हमारे रोल एकदम फ्राई हो चुके हैं और एकदम क्रिस्पी हैं ये। इसमें आवाज़ आ रही है कर करके। और आप इनको पीसेस में करके खाना चाहते हो या ऐसे ही खाना चाहते हो, वो आपकी मर्ज़ी। मैं आपको काट के दिखा रही हूँ इसको। ये देखिए कितना क्रिस्पी है और बच्चे इसको बड़े चाव से खाते हैं क्योंकि उनका ये फेवरेट होता है spring roll. इस रोल में जितनी सब्जियाँ डालकर आप खिलाना चाहते हो बच्चों को खिला सकते हैं, क्योंकि ऐसे तो वो सारी सब्जियाँ खाते नहीं हैं। और ये हमारे spring roll बनकर रेडी हैं। इस पे आप चटपटा मसाला डाल सकते हैं, कोई भी चाट मसाला या होममेड मसाला।